अस्सलाम वालेकुम आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी White Mutton Stew की रेसिपी, जिसको हम बनाने वाले हैं झटपट से प्रेशर कुकर में। बहुत ही टेस्टी बनेगा, एकदम रिच ग्रेवी बनकर तैयार होगी और झटपट से आप इसको बनाकर तैयार कर लेंगे। तो चलिए देख लेते हैं हमने इस डिलीशियस से mutton stew को कैसे बनाया। तो mutton stew बनाने के लिए सबसे पहले हमें यहाँ पर चाहिए होगा 500 ग्राम हमने देखिए मटन ले लिया है, अच्छे से हमने इसको वॉश कर लिया है। अब हमें इसको प्रेशर कुकर में बनाना है, तो इसके लिए हमने एक प्रेशर कुकर ले लिया है। इसमें ऐड करना है 100 ग्राम ऑयल। तो आप ऑयल की क्वांटिटी एडजस्ट कर सकते हैं, कम या ज़्यादा, जैसा भी आप पसंद करते हो। अब यहाँ पर हम दो तेज़पत्ते ले लेंगे, चार हरी इलायची, एक जावित्री का फूल, पाँच लौंग, एक इंच का दालचीनी का टुकड़ा, दो काली मिर्च और दस से बारह, दो बड़ी इलायची, दस से बारह काली मिर्च। तो ये मसाले चले जाएंगे। अब इनको हमें कर लेना है हल्का सा क्रैकल। तो बस कुछ सेकंड के लिए हम यहाँ पर इनको क्रैकल होने देंगे। और देखिए मसाले अच्छे से क्रैकल हो चुके हैं। तो अब इसमें हम 250 ग्राम प्याज ऐड कर देंगे, जिसको हमने स्लाइसेस में कट कर लिया है। तो प्याज ऐड करने के बाद इनको दो से तीन मिनट पकाना है, बिल्कुल भी कलर चेंज नहीं होने देना है, क्योंकि हम यहाँ पर बना रहे हैं white stew. अब देखिए दो मिनट हो चुके थे प्याज को पकते हुए, तो हमने यहाँ पर मटन ऐड कर दिया। इसी के साथ ही हम यहाँ पर वन टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। इनको ऐड करने के बाद पाँच से छः मिनट हमें इसको अच्छे से भून लेना है, ताकि इसका जो रॉ फ्लेवर है वो निकल जाए। और अच्छे से भूनने के बाद अब इसमें ऐड करना है हमें कुछ पाउडर मसाले, तो हम यहाँ पर ऐड करेंगे। ये देखिए दखनी मिर्च का पाउडर, दखनी मिर्च में वाइट पेपर होती हैं इस तरह से। ये देखिए इसका हमने पाउडर ले लिया, बना लिया है वन टीस्पून। ये आपको किसी भी लोकल ग्रोसरी स्टोर पर मिल जाएगा, दखनी मिर्चें बोलकर ले लीजिए, मिल जाएगा। वन टीस्पून ऐड कर दिया है। वन टीस्पून यहाँ पर हम कुटा हुआ धनिया ऐड कर देंगे। अगर आप साबुत करना चाहते हैं तो वन टीस्पून वो भी ऐड कर सकते हैं, इसको स्किप कर दीजिएगा। वन टीस्पून नमक ऐड कर दिया है। नमक आप अपने टेस्ट को अकॉर्डिंग ही ऐड कीजिएगा, जितना भी आप खाना पसंद करते हो। अब इन चीज़ों को हमें मिक्स कर लेना है और इसमें हमें पानी ऐड बिल्कुल भी नहीं करना है, बस मिक्स कर लिया है। और अब इसको लिड से कवर कर देंगे। एक विसिल हाई फ्लेम पर लगा लेना है और पंद्रह से बीस मिनट आप इसको स्लो फ्लेम पर लगा लीजिएगा, पका लीजिएगा, इतने में ये गल जाएगा। तो यहाँ पर देखिए एक विसिल हाई फ्लेम पर लगाई थी और पंद्रह मिनट हमने इसको स्लो फ्लेम पर पकाया था। अब इसमें जो भी पानी रह गया है उसको हम हाई फ्लेम पर ड्राई कर लेंगे। तो अच्छे से भूनिएगा जिससे कि हमारे जो प्याज वगैरह हैं वो अच्छे से इसमें मिक्स हो जाएं। और देखिए अच्छे से भुन चुका है, बहुत अच्छे से भून लिया है हमने। तो अब यहाँ पर हम 200 ग्राम दही ऐड करेंगे, जिसको हमने फेंट कर लिया है। दही थोड़ा खट्टा यूज़ कीजिएगा, क्योंकि हमने इसमें ज़्यादा प्याज ऐड किए हैं, तो खट्टा दही यूज़ करेंगे तो टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। अब दही ऐड करने के बाद भी अच्छे से मिक्स कर लिया, पका लिया, इसको भून लिया है दही ऐड करने के बाद बहुत अच्छे से। और भूनने के बाद इसमें ऐड करेंगे हाफ कप क्रीम। यहाँ पर मैंने दूध की मलाई ली है हाफ कप, आप चाहें अमूल फ्रेश क्रीम भी ले सकते हैं। क्रीम ऐड करने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेना है।
और आप कुछ ड्राई फ्रूट्स ऐड करेंगे तो इसके लिए हमने लिए हैं दस बारह हमने ले लिए हैं बादाम, जिसको हमने भिगो दिया था, या फिर आप थोड़ा सा बॉईल कर लीजिए गर्म पानी के साथ तो इसका छिलका निकाल दीजिए, दो दो पीसेस में कट कर लिया है। दस से बारह किशमिश ले लिए हैं, आप चाहें यहाँ पर काजू भी ऐड कर सकते हैं। और पाँच ले लेनी है हम साबुत लाल मिर्च। तो ये सब ऐड करने के बाद अच्छे से मिक्स करना है और स्लो फ्लेम पर हमें इसको पाँच से छः मिनट के लिए कवर कर कर पका लेना है ताकि इसका ऑयल सेपरेट हो जाए। तो यहाँ पर देखिए स्ट्यू का ऑयल सेपरेट हो चुका है, आप देख सकते हैं। तो बस यहाँ पर हमारा white mutton stew almost ready हो चुका है। तो सर्व करने के लिए चलिए इसको सर्व करते हैं। तो झटपट से बन जाने वाली रेसिपी है, प्रेशर कुकर में बनाई है तो ऑब्वियसली झटपट से बनेगी। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दीजिएगा। अगर आपने हमें INSTAGRAM पर FACEBOOK पर फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से जाइए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो देखिए यहाँ पर मैं आपको तोड़कर दिखाना चाहूँगी कि देखिए बहुत अच्छी तरीके से टेंडर हुआ है, बहुत अच्छी तरीके से गला है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करें, वीडियो को लाइक करें। इंशाअल्लाह नई रेसिपी के साथ फिर हाजिर रहूँगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।